हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? Thanks for supporting me. अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हो तो फौरी ही सब्सक्राइब करें। आज हम बनाने वाले हैं यमी chicken pizza. Pizza तो सभी का फेवरेट होता है। हम सभी तो सोचते हैं कि pizza घर में कैसा बन सकता है। आज मैं आपको बताऊंगी हम इजी इंग्रेडिएंट्स के साथ रेस्टोरेंट जैसा pizza कैसे बनाएंगे। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो हम pizza बेस बनाने वाले हैं, तो देखते हैं बेस के लिए किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। pizza बेस के लिए हम लेंगे वन कप मैदा, half cup warm water, half cup boiled milk, one spoon dry yeast, half spoon salt, half spoon sugar. सबसे पहले हम एक बोल लेंगे और बोल में मैदे को डाल लेंगे। मैदे में ईस्ट डालेंगे और ईस्ट और मैदे को अच्छे से मिक्स कर लें। अब मैदे में चीनी और नमक डालें और चीनी और नमक को अच्छे से मैदे में मिक्स कर लें। याद रखिए कि चीनी और नमक डालना ज़रूरी है, क्योंकि चीनी और नमक से ईस्ट हमने जो डाला है वो एक्टिवेट हो जाएगा। मिल्क डालें और मिल्क को भी मैदे में अच्छे से मिक्स कर लें। हमने जो वार्म मिल्क डाला है इसीलिए डाला है कि इससे pizza का बेस बहुत ही सॉफ्ट बनेगा। मिल्क मिक्स होने के बाद अब हम इसमें वार्म वाटर डालेंगे और वार्म वाटर डालकर मैदे को अपने हाथों की मदद से मिलाते हुए एक डो की शेप में बना लेंगे। चलिए डो तैयार हो चुका है। अब हम डो को एयर टाइट कर कर रख देंगे। हमें डो को फाइव से सिक्स आवर तक एयर टाइट कर कर रखना है। चलिए अब pizza की टॉपिंग बनाते हैं। इसके लिए हम मैंने चिकन लिया है। चिकन में मैंने नमक और हल्दी डालकर इसे अच्छे से बॉईल कर लिया है। अब हम ये बॉइल्ड चिकन को थोड़ा सा ऑयल में डालेंगे और अच्छे से फ्राई कर लेंगे। चिकन को हम गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। चिकन अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुकी है। अब हम इसे एक बोल में निकाल लेंगे। चलिए अब pizza टॉपिंग के लिए pizza सॉस बनाते हैं। इसके लिए हमें लेना होगा चॉप्ड टोमेटोज, बारीक चॉप की हुई अनियन, लहसुन, टोमेटो केचप, चिली फ्लेक्स और ऑर्गेनो। चिली फ्लेक्स और ऑर्गेनो मैंने घर ही पर बना लिया है। इसकी रेसिपी भी मैं आपसे जल्द शेयर करूंगी। सॉस बनाने के लिए सबसे पहले हम एक पैन लेंगे और पैन में वन टेबलस्पून ऑयल डालेंगे। आप यहाँ कोई भी ऑयल यूज़ कर सकते हो। मैंने ऑलिव ऑयल यूज़ किया है।
इसमें हम लहसुन डालेंगे और लहसुन को हल्का सा फ्राई कर लेंगे। पैन में टोमेटोज डाल लें और टोमेटोज को थोड़ी देर के लिए फ्राई करें। वन स्पून नमक डालें और नमक को टोमेटोज में मिक्स कर लें। टोमेटोज में हाफ़ कप वाटर डालें और तेज़ आँच पर टोमेटोज को सॉफ्ट होने तक ढककर पकाएँ। टोमेटो सॉफ्ट हो चुके हैं, अब हम अनियंस डालेंगे और अनियंस को इसी में मिक्स कर लेंगे। टोमेटोज और अनियंस सॉफ्ट हो चुके हैं, वाटर भी सूख चुका है। इस तरीके से हम स्पून की मदद से टोमेटोज को मैश करेंगे और ठंडे होने के लिए रख देंगे। टोमेटोज ठंडे हो चुके हैं, इसे ग्राइंड कर लें। और अब हम टोमेटो प्यूरी को पैन में डालेंगे और थोड़ी देर पकाएँगे। इसमें टू स्पून्स चिली फ्लेक्स डालें, टू स्पून ऑरिगेनो डालें और वन स्पून चीनी डालेंगे। टोमेटो केचप डालें और इसे अच्छे से पका लेंगे। पिज़्ज़ा सॉस रेडी है। चलिए देखते हैं टॉपिंग के लिए किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। टॉपिंग के लिए हम लेंगे दो चॉप किए हुए टोमेटोज, एक चॉप की हुई अनियन, दो कैप्सिकम लेंगे हम। मैंने येलो और ग्रीन कैप्सिकम ली है। अगर आपके यहाँ सिर्फ़ ग्रीन कैप्सिकम अवेलेबल हो तो आप ग्रीन कैप्सिकम ही यूज़ कर ले।
मैंने येलो कैप्सिकम इसलिए ली है कि इससे pizza का लुक बहुत ही खूबसूरत आता है। अगर आप रेड कैप्सिकम लेना चाहते हो तो रेड भी ले सकते हो। टोमेटो का कलर रेड ही होता है, इसीलिए मैंने नहीं लिया। कैप्सिकम को हमने स्लाइसेस में कट किया है। Seven to eight black olives लेंगे हम। फ्राइड चिकन जो हमने फ्राई की और pizza sauce, shredded mozzarella cheese. हमने जो बेस का डो एयर टाइट कर कर रखा था, अब हम उसे खोल लेंगे और इसे अपने हाथों की मदद से अच्छे से मिक्स कर लेंगे और वन आवर तक फिर से एयर टाइट कर कर रख देंगे। अब हम कुछ इस तरीके की थाली लेंगे और थाली पर अच्छे से ऑयल ग्रीस कर लेंगे। याद रखिएगा, हमें ऑयल अच्छे से सारी थाली पर बराबर से लगाना है, इससे हमारा बेस जो है ना वो स्टिक नहीं होगा थाली को। अब हम अपने हाथों की मदद से बेस को अच्छे से थाली पर फैला लेंगे। बेस अच्छे से फैल चुका है। अब हम अपनी फिंगर्स की मदद से कुछ इस तरीके से बेस के कॉर्नर्स में करेंगे। इससे हमारे pizza का शेप जो है ना वो भी बहुत अच्छा आएगा और ज़्यादा सॉफ्ट बने। अब हमें बेस में फोर्क्स की मदद से होल्स करेंगे। इससे जो हमारा बेस होगा वो ज़्यादा फूलेगा नहीं दरमियान में से। चलिए टॉपिंग करना शुरू करते हैं। इससे पहले हम अवन को 180 डिग्रीज पर 10 मिनट्स के लिए प्रीहीट कर लेंगे, ताकि जब तक हम टॉपिंग करें जब तक अवन प्रीहीट हो जाएगा। अब हम बेस पर pizza सॉस लगाएंगे और बराबर से सारे सॉस को pizza बेस पर लगा लेंगे। वाह, pizza सॉस का बहुत ही ज़बरदस्त कलर आया है। अब हम pizza बेस पर मोज़रेला चीज़ डालेंगे और सारे बेस पर मोज़रेला चीज़ को बराबर से फैला लेंगे। अब pizza बेस पर हम येलो और ग्रीन कैप्सिकम्स रखेंगे, टोमेटोज और अनियंस, इन दोनों को भी रख लेंगे। जो हमने चिकन फ्राई की थी, अब वो सारी चिकन को हम pizza बेस पर रख लेंगे। अब हम सारे ऑलिव्स pizza पर रख लेंगे। अब हम pizza को 180 डिग्रीज पर 20 मिनट्स के लिए बेक करेंगे। हमारा pizza तैयार है। कैसा लगा कमेंट सेक्शन में बताएं। मेरी वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें।